pramukh kathan और संबंधित महापुरुष पर। चलिए ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसके नीचे हम लोग को आंसर लिखना है। ये क्वेश्चन इसके नीचे आंसर लिखेंगे, ठीक है ना। इसका यानी कि इसका आंसर हम लोग यहाँ लिखेंगे, इसका आंसर हम लोग यहाँ लिखेंगे और इसका आंसर हम लोग यहाँ लिखेंगे। यानी कि जो क्वेश्चन होगा क्वेश्चन के नीचे हम बेटा आंसर लिखेंगे। कोई दिक्कत है? ओके सतीश प्रजापति जी बहुत बहुत धन्यवाद। आगे बढ़ा जाए। हम्म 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 चलो आगे बढ़ा जाए बेटा, आगे बढ़ा जाए। बताइए फटाफट, पहले क्वेश्चन का आंसर क्या लगाएंगे जल्दी से। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या लगाएंगे बेटा? पहले क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना तो मैं बताऊंगा, ठीक है। अब इस पर आ जाओ। पहले क्वेश्चन का आंसर, नेहरू देशभक्त हैं और जिन्ना राजनीतिज्ञ। नेहरू देशभक्त हैं और जिन्ना राजनीतिज्ञ हैं, ये किसने कहा था? तो आपका आंसर आएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद। याद रखना है आपको, ये किसने कहा था? तो आपका आंसर आएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद। मौलाना अबुल कलाम आजाद ने अल हिलाल, और जब अल हिलाल बंद हो गई थी तो अल बिलाल, तो अल हिलाल और अल बिलाल ये पत्रिका किसकी है? तो मौलाना अबुल कलाम आजाद की है। मौलाना अबुल कलाम आजाद भारत के पहले पहले शिक्षा मंत्री थे। अबुल कलाम आजाद भारत के पहले क्या थे बेटा? शिक्षा मंत्री थे। अबुल कलाम आजाद के और भी स्टेटमेंट हैं क्या कि पटेल और नेहरू ने, अबुल कलाम आजाद के और भी स्टेटमेंट हैं कि पटेल और नेहरू ने तो विभाजन स्वीकार कर लिया है, पटेल और नेहरू ने तो विभाजन स्वीकार कर लिया है, लेकिन गांधी जी ने भी अगर विभाजन स्वीकार कर लिया, लेकिन गांधी जी ने भी यदि विभाजन स्वीकार कर लिया तो यह देश का दुर्भाग्य होगा। तो ये क्या होगा बेटा? देश का दुर्भाग्य होगा। आप समझिएगा, नेहरू देशभक्त हैं, नेहरू देशभक्त हैं और जिन्ना राजनीतिज्ञ हैं, ठीक है ना। तो कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपका आंसर क्या लगाना है? मौलाना अबुल कलाम आजाद। कोई दिक्कत नहीं। एक और स्टेटमेंट याद रखना है आपको कि शिमला सम्मेलन एक दुर्घटना है। शिमला सम्मेलन एक दुर्घटना है, तो ये भी किसका आंसर होगा? मौलाना अबुल कलाम आजाद। और मैंने एक और बताया था आपको, यदि गांधी ने विभाजन स्वीकार कर लिया तो ये देश का क्या होगा बेटा? दुर्भाग्य होगा, ठीक है ना। तो इनके हमने तीन स्टेटमेंट आपको बताए। पहला, मौलाना अबुल कलाम आजाद की पत्रिकाएं अल हिलाल और अल बिलाल, ये पत्रिका हो गई, पहली बात ये हो गई। दूसरा, मौलाना अबुल कलाम आजाद ये भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, ये स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। और क्वेश्चन क्या है, मौलाना अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष थे, कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष थे, कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष थे। मात्र 35 वर्ष की उम्र में, मात्र 35 वर्ष की उम्र में ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, मात्र 35 वर्ष की उम्र में ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। तो कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष कौन है? मौलाना अबुल कलाम आजाद। ये कब बने थे? तो 1923 में दिल्ली का एक विशेष अधिवेशन हुआ था, दिल्ली में एक विशेष अधिवेशन हुआ था, उसी विशेष अधिवेशन में अध्यक्ष बने थे अबुल कलाम आजाद। अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक अध्यक्ष बने थे, कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक, ठीक है ना। तो कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक अध्यक्ष कौन बने थे? अबुल कलाम आजाद। 1940 से लेकर 1945 तक लगातार कांग्रेस के अध्यक्ष कौन रहे थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद। क्यों? क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया था, इसलिए लगातार बने रहे। तो मैंने आपको मौलाना अबुल कलाम आजाद के बारे में क्या क्या बताया, एक बार फिर से नोट करो। मौलाना अबुल कलाम आजाद ने कहा था नेहरू देशभक्त हैं और जिन्ना राजनीतिज्ञ, पहली बात। दूसरा इन्होंने स्टेटमेंट बोला था कि शिमला सम्मेलन एक बेहद दुर्घटना थी। शिमला सम्मेलन एक दुर्घटना थी, किसने बोला? मौलाना अबुल कलाम आजाद। मौलाना अबुल कलाम आजाद ने कहा कि पटेल और नेहरू ने तो विभाजन स्वीकार कर लिया है, यदि गांधी जी ने भी विभाजन स्वीकार कर लिया तो यह देश का दुर्भाग्य होगा। तीसरा स्टेटमेंट, मौलाना अबुल कलाम आजाद पहले भारत के शिक्षा मंत्री थे। मौलाना अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के पहले सबसे युवा अध्यक्ष थे। मौलाना अबुल कलाम आजाद कांग्रेस के सबसे लंबे समय तक भी अध्यक्ष बने रहे। क्लियर है? तो इसका आंसर क्या है? मौलाना अबुल कलाम आजाद। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन लिखा हुआ है, हमारी प्रणाली उस स्पंज की तरह कार्य करती है जो गंगा के किनारे से पानी सोखकर टेम्स के किनारे वर्षा कराती है। तो सबसे पहले तो ये समझ लो कि जो टेम्स है लंदन, जो लंदन है वो किस नदी किनारे स्थित है? तो बेटा लंदन आपका टेम्स नदी के किनारे स्थित है। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। तो इसका आंसर क्या लगाना है आपको? इसका आंसर लगाना है जॉन सुलीवन। इसका आंसर लगाना है जॉन सुलीवन, ठीक है ना। तो ये इसका आंसर है। आप लोगों ने बहुत कम बार इसका नाम सुना होगा या फिर नाम ही नहीं सुना होगा, तो आपको याद रखना है John Sullivan is the right answer. हमारी प्रणाली उस स्पंज की तरह कार्य करती है जो गंगा के किनारे से पानी सोखकर टेम्स के किनारे वर्षा कराती है, अर्थात भारत का सारा पैसा ले जाकर लंदन में शिफ्ट करती है। ये क्वेश्चन है। अगला, मैं देश की बालू से ही कांग्रेस से भी बड़ी आंदोलन खड़ी कर दूंगा। ये स्टेटमेंट है महात्मा गांधी का। ये स्टेटमेंट है महात्मा गांधी का। अब देखते हैं किस समय ये स्टेटमेंट बोला गया था। अब देखते हैं वो कौन सा समय था जब महात्मा गांधी को ऐसा स्टेटमेंट बोला गया था, ठीक है ना। जो अब एक और बात कि मैं देश की बालू से कांग्रेस से भी बड़ी पार्टी खड़ी कर दूंगा, यानी कि ये स्टेटमेंट कब बोला था? तो बात है बेटा, आपको पता होना चाहिए कि व्यक्तिगत सत्याग्रह चलाया गया था। व्यक्तिगत सत्याग्रह आपका है ना 17 अक्टूबर 1940 में चलाया गया था। जो व्यक्तिगत सत्याग्रह था वो आपका 17 अक्टूबर 1940 में चलाया गया था। व्यक्तिगत सत्याग्रह, तो व्यक्तिगत सत्याग्रह आपका 17 अक्टूबर 1940 में चलाया गया था, जिसके पहले सत्याग्रही थे विनोबा भावे, जिसके पहले सत्याग्रही थे आपके विनोबा भावे, दूसरे सत्याग्रही थे आपके जवाहरलाल नेहरू और तीसरे सत्याग्रही थे आपके ब्रह्मदत्त, है ना। तो ये सत्याग्रह क्यों चलाया गया था? सिर्फ इतना दर्शाने के लिए, सिर्फ इतना दर्शाने के लिए। रिया सिसोदिया, क्या नहीं पता आपको? किससे बतिया रही है लड़की ये?
चलो तो मैं क्या बता रहा हूं आपको कि ये ये स्टेटमेंट कब बोला गया था, ये समझ लो। गांधी जी ने ये स्टेटमेंट कब बोला था, तो 17 अक्टूबर 1940 को सेकंड वर्ल्ड सॉरी व्यक्तिगत सत्याग्रह चलाया गया था। और ये सत्याग्रह सिर्फ इसलिए चलाया गया था कि सेकंड वर्ल्ड वॉर में हम लोग को भारत भारत का भारत वाले लोगों को अंग्रेजों का साथ नहीं देना था। फिर क्या हुआ, फिर आपका क्रिप्स मिशन आया था। फिर आपका क्या आया था बच्चा, क्रिप्स मिशन आया था। तो क्रिप्स मिशन जो आया था वो 23 मार्च 1942 को आया। आप समझिएगा, जो क्रिप्स मिशन है वो आपका 23 मार्च 1942 को आया, ठीक है ना। 23 मार्च 1942 जब क्रिप्स मिशन आया तो गांधी जी ने इस क्रिप्स मिशन के लिए कहा कि यह आउटडेटेड चेक है, यह यह it's a post dated cheque जिसका बैंक आज नष्ट होने वाला है। कुछ इस प्रकार से क्रिप्स मिशन के बारे में कहा गया। फिर 14 जुलाई 14 जुलाई 1942 को, समझिएगा, 14 जुलाई 1942 को वर्धा में, 14 जुलाई 1942 को कहां बेटा, वर्धा में, ठीक है, वर्धा में बात हुई तो गांधी जी ने कहा कि यही एक मौका अच्छा है, ये एक मौका अच्छा है। अच्छा, एक बच्चे ने पूछा सर कल 15 अगस्त है क्या, तो वही आंसर दिया है, इसको ये नहीं पता कि कल 15 अगस्त है। चलो कोई बात नहीं। सर उत्तराखंड में कोई नहीं है ऐसा पढ़ाने वाला। अच्छा सर द्रोणाचार्य बैच में वीडियो नहीं चल रही, बेटा एक बार वीडियो आ, अपने ऐप को अपडेट कर लो, सब सही हो जाएगा। अपडेट नहीं किया होगा ना आपने। हाँ, तो क्या मैं कह रहा था आपके कि 14 जुलाई 1942 को वर्धा में भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पास नहीं हो रहा था। जब भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पास नहीं किया गया था तब गांधी जी ने गुस्से में कहा था कि कांग्रेस छोटी पार्टी है, मैं इस देश की बालू की मिट्टी से ही कांग्रेस से बड़ी पार्टी खड़ी कर दूंगा। तब 14 जुलाई 1942 को वर्धा में ही भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पास हुआ था और भारत छोड़ो आंदोलन का जो प्रारूप है वो मौलाना अबुल कलाम आजाद ने बनाया था। तो क्वेश्चन बनता है कि भारत छोड़ो आंदोलन के प्रमुख नेता कौन? भारत छोड़ो आंदोलन के प्रमुख नेता कौन? तो भारत छोड़ो आंदोलन के प्रमुख नेता मौलाना अबुल कलाम आजाद थे, ना कि गांधी जी। क्योंकि प्रारूप यानी ड्राफ्ट किसने बनाया था? तो ड्राफ्ट आपका अबुल कलाम आजाद ने बनाया था, ठीक है। तो इसका आंसर होगा महात्मा गांधी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चन लिखा हुआ है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। सभी बच्चों को पता होगा, है ना, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। आपका आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक। आपका आंसर क्या है भाई? बाल गंगाधर तिलक। अब बाल गंगाधर तिलक की दो पत्रिकाएं आपको याद करनी है, एक आपकी है केसरी और एक आपकी है मराठा। तो ये दो पत्रिकाएं आपको याद करनी है, केसरी और मराठा। जो केसरी है वो आपकी मराठी भाषा में है और जो आपकी मराठा है वो आपकी अंग्रेजी भाषा में है। इसके साथ ही साथ आपको दो किताबें भी याद करनी पड़ेंगी, दो रचनाएं। एक है आपकी the Arctic home of Vedas, एक है आपकी the Arctic home of Vedas, the Arctic home of Vedas, ठीक है ना। इसमें बताया गया बाल गंगाधर तिलक ने कि आर्य कहाँ से आए थे, तो आर्य उत्तरी ध्रुव से आए थे, ठीक है। और दूसरी किताब इनकी है गीता रहस्य। क्या है बच्चा? गीता रहस्य। तो बाल गंगाधर तिलक के बारे में तो पूरा तो पढ़ाना नहीं है, तो इतनी बात आपको याद कर लेनी है, ठीक है ना। चलिए, तो इतनी बात क्लियर हो गई। अगला, मेरे सिर पर पड़ी हर लाठी का हिसाब होगा जो, हाँ इसका पूरा स्टेटमेंट ऐसा था कि मेरे सिर पर पड़ी हर लाठी का हिसाब होगा जो अंग्रेजों के शरीर पर कील बनकर चुभेगा और उनको शव या ताबूत की पेटी तक लेकर जाएगा, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट किसका है? पंजाब केसरी या कह सकते हैं पंजाब का शेर लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय, है ना। लाला लाजपत राय के सहयोग से ही अठारह सौ चौरानवे में पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना हुई थी। पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना हुई थी। और इस पंजाब नेशनल बैंक का तब हेडक्वार्टर क्या हुआ करता था? लाहौर हुआ करता था। लेकिन वर्तमान में पंजाब नेशनल बैंक का हेडक्वार्टर क्या है? दिल्ली है, है ना। लाला लाजपत राय की मृत्यु साइमन कमीशन का विरोध करते समय हुई थी। याद रखिएगा, लाला लाजपत राय की जो मृत्यु है वो साइमन कमीशन का विरोध करते समय हुई थी। साइमन कमीशन का विरोध करते समय हुई थी, याद रखना है, साइमन कमीशन का विरोध करते समय। कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है समझिए। अगला क्वेश्चन, कांग्रेस धीरे धीरे लड़खड़ाकर गिर रही है और भारत में रहते हुए मेरी भी यह बहुत बड़ी आकांक्षा है कि मैं इसे शांतिपूर्ण मृत्यु में सहायक बनूं। अच्छा क्वेश्चन है, समझिएगा। जो कांग्रेस है, कांग्रेस के बारे में बहुत, बहुत लोगों ने बहुत सारे स्टेटमेंट दिए थे। कांग्रेस के बारे में बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे स्टेटमेंट दिए थे। तो ये स्टेटमेंट किसने दिया था कि कांग्रेस आ, कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ा रही है, कांग्रेस मरने वाली है, मैं इसे शांतिपूर्वक मरते हुए देखना चाहता हूं। ये स्टेटमेंट किसने दिया था? लॉर्ड कर्जन ने दिया था। ये स्टेटमेंट किसने दिया था? लॉर्ड कर्जन ने दिया था। इसी इसी ने क्या करवाया था बेटा? बंगाल विभाजन। इसी ने क्या करवाया था? बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905, ठीक है ना। आगे बढ़ा जाए। अगला, यदि हम साल में एक बार मेढक की तरह टर्राते हैं तो हमें प्रयासों में सफलता नहीं मिलती है। ये किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने। और ये कब कहा गया था? जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। तो कांग्रेस की स्थापना के दौरान ही बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, क्योंकि कांग्रेस का जो अधिवेशन था वो साल में एक बार होना था। जो कांग्रेस का अधिवेशन था वो वर्ष में एक बार होना था। तभी बाल गंगाधर तिलक ने कहा कि यदि हम वर्ष में एक बार मेढक की तरह टर्राएंगे तो हमें सफलता हाथ नहीं मिलेगी। ये कांग्रेस के लिए कहा गया है, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कहा गया। अगला क्वेश्चन है, क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये कई बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है। तो क्रांति की तलवार, और इसमें अगर आप देखें तो आपको सीख भी मिलती है, है ना, मजा भी आती है पढ़कर। तो क्वेश्चन क्या लिखा है? क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर से रगड़ने से आती है, तो कौन होगा, कौन होगा बताओ?
कौन होगा? इंकलाब जिंदाबाद, भगत सिंह। कौन होगा बच्चा? इंकलाब जिंदाबाद भगत सिंह, है ना। और भगत सिंह के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है, भगत सिंह के बारे में मैं तो मैंने आपको बता ही दिया है कि भगत सिंह ने आपके नौजवान सभा की स्थापना की थी, जिसका नाम बदलकर 1928 में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में एचएसआरए कर दिया गया था, Hindustan Socialist Republican Association. Bhagat Singh और बटुकेश्वर दत्त ने मिलकर असेंबली पर बम फेंक दिया था और कहा था कि तुम लोग बहरे हो, पब्लिक सेफ्टी बिल आया था ना, पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल, तो पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल को पास ना होने देने के लिए भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने मिलकर बम फेंक दिया था। और जब इनसे पूछा गया कि तूने बम क्यों फेंका, तब इन्होंने कहा कि बहरों को आवाज सुनाने के लिए अधिक शोरगुल की आवश्यकता होती है। बस ये सब इसका आंसर था। तो इसका आंसर है भगत सिंह। बहुत प्यारा। आगे बढ़ते हैं, अगला नवा नवा और दसवां देख लीजिए। नवा दसवां क्या लिखा हुआ है? समूचा भारत एक विशाल बंदीगृह है। जो समूचा भारत है वो एक विशाल बंदीगृह है। ये किसने कहा है बेटा? समूचा भारत एक विशाल बंदीगृह है। तो याद रखना है, मैं हिंट देता हूं आपको। हिंट ये है कि सुभाष चंद्र बोस के गुरु, सुभाष चंद्र बोस के गुरु जी ने, सुभाष चंद्र बोस के गुरु ने ये स्टेटमेंट कहा है। सुभाष चंद्र बोस के गुरु जी ने ये स्टेटमेंट कहा है। इसका आंसर क्या लगाएंगे आप लोग? चलिए मैं आपको और हिंट देता हूं। स्वराज पार्टी के संस्थापक हैं। और मैं हिंट देता हूं आपको, मैं सब बता चुका हूं आपको वैसे भी। स्वराज पार्टी के संस्थापक हैं या फिर अध्यक्ष भी कह सकते हैं। बिल्कुल सही है, चितरंजन दास, सी आर दास। इनको कहते हैं देशबंधु। इनको क्या कहते हैं बच्चा? इनको हम लोग देशबंधु के नाम से भी जानते हैं। अगला क्या है? आराम हराम है। अगला क्या है? आराम हराम है। ये किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने। आराम हराम है, ये किसने कहा था भैया आपका? जवाहरलाल नेहरू ने। दा गंगा, आपने पढ़ी भी होगी बचपन में, the Ganga, discovery of India, discovery of India, ठीक है ना। ये सब किसकी रचनाएं हैं? तो जवाहरलाल नेहरू जी की, भारत के पहले प्रधानमंत्री। आगे बढ़ा जाए, देखो यदि आपसे पूछा जाए वंदे मातरम, यदि आपसे पूछा जाए वंदे मातरम किसने कहा, तब इसका आंसर अलग है। वंदे मातरम किसने कहा तब इसका आंसर अलग है, लेकिन वंदे मातरम पत्रिका पूछी जाए तब इसका आंसर अलग हो जाएगा। समझ में आ रहा? तब इसका आंसर क्या हो जाएगा? अलग हो जाएगा। तो वेदों की ओर लौटो, मैं स्वभाव से ही समाजवादी हूँ, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। मैं स्वभाव से ही समाजवादी हूँ, ये कब कहा गया था? थोड़ा सा जल्दी जल्दी बताया करो, है ना। तो ग्यारहवें का आंसर क्या है, बारहवें का आंसर क्या है और तेरहवें का आंसर क्या है? और ऑप्शन से ऐसे बताया करो, ग्यारहवें का आंसर सर ये है, बारहवें का ये है, तेरहवें का ये है। थोड़ा सा पानी पी लूं क्या? थोड़ा सा पानी पी लूं? हाँ बेटा, सुभाष चंद्र बोस के गुरु हैं चितरंजन दास। चितरंजन दास की पत्नी है बासंती देवी। यदि आपसे पूछा जाए कि असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार होने वाले पहले नेता कौन थे, तो असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार होने वाले पहले नेता हैं मोहम्मद अली। लेकिन पहली महिला नेता कौन है? जो चितरंजन दास की पत्नी बासंती देवी, ये पहली महिला नेता थी जो असहयोग आंदोलन के दौरान गिरफ्तार हुई थी। तो इसका आंसर क्या है? वंदे मातरम का आंसर है बेटा बंकिम चंद्र चटर्जी। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, ठीक है ना। तो ये इसका आंसर हो गया। बंकिम चंद्र चटर्जी ने क्या लिखा था बेटा? आनंद मठ। बंकिम चंद्र चटर्जी ने क्या लिखा था भैया? आनंद मठ, ठीक है। और आनंद मठ में क्या है? वंदे मातरम। और वंदे मातरम क्या है बेटा? भारत का राष्ट्रीय गीत। वंदे मातरम क्या है बेटा? तो भारत का राष्ट्रीय गीत है। और आ, इसको गाने का समय क्या है? इसको गाने का समय क्या है? तो गाने का समय है पैंसठ सेकेंड, या कह सकते हैं एक मिनट पांच सेकेंड, एक मिनट पांच सेकेंड कह सकते हैं। आनंद मठ से हमको किस विद्रोह का पता चलता है? तो आनंद मठ से हमको सन्यासी विद्रोह का पता चलता है। आनंद मठ से हमको किस विद्रोह का पता चलता है? तो आनंद मठ से हमको सन्यासी विद्रोह का पता चलता है। और वंदे मातरम अगर आपसे पूछा जाता वंदे मातरम ये किसकी पत्रिका है? तो वंदे मातरम पत्रिका आपकी अरविंद घोष की है। तो यदि आपसे वंदे मातरम पत्रिका पूछता तो पत्रिका में आपका आंसर अरविंद घोष हो जाता। फिर आता है वेदों की ओर लौटो, तो वेदों की ओर लौटो आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती। वेदों की ओर लौटो तब आपका आंसर आएगा स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती। बेटा इसको मुझे रफ करना पड़ेगा यदि इनके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो वेदों की ओर लौटो तो आपका आंसर आएगा स्वामी दयानंद सरस्वती। तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी का असली नाम क्या है? इनका मूल नाम क्या है? इनका मूल नाम है मूल शंकर। इनका मूल नाम क्या है? मूल शंकर। स्वामी दयानंद सरस्वती जी के गुरु का नाम क्या है? इनके दो गुरु हैं, एक एक ने इनका नाम बदला था और एक ने इनको शिक्षा दी थी। तो दंडी स्वामी पूर्णानंद, दंडी स्वामी पूर्णानंद। तो द, जो दंडी स्वामी पूर्णानंद थे इन्होंने इनका नाम बदला था, मूल शंकर से स्वामी दयानंद सरस्वती कर दिया था। और जो गुरु थे उनका नाम क्या था? विरजानंद। जो गुरु थे उनका नाम क्या था? विरजानंद। तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने क्या किया था बेटा? आर्य समाज की स्थापना की थी। किसकी स्थापना? आर्य समाज की स्थापना की थी अठारह सौ पचहत्तर को मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। शुरू में जो स्वामी दयानंद सरस्वती थे ये अपना जो उपदेश थे, जो अपना उपदेश थे वो सब संस्कृत में दिया करते थे। ये सारे अपने उपदेश संस्कृत में दिया करते थे। फिर इनकी मुलाकात हुई थी केशव चंद्र सेन से, है ना। और केशव चंद्र सेन ने कहा कि संस्कृत में उपदेश ना देकर किस भाषा में दो, हिंदी भाषा में उपदेश देना शुरू करो। तभी से दयानंद सरस्वती जी फेमस होना शुरू हो गए थे, ठीक है ना। आगे बढ़ा जाए, बाकी तो आपको पता ही है अच्छे से। मैं स्वभाव से ही समाजवादी हूँ, समझते हैं क्या है। उन्नीस सौ इकतीस का अधिवेशन, उन्नीस सौ इकतीस नहीं कहेंगे, उन्नीस सौ उनतीस तीस, उन्नीस सौ उनतीस तीस का कांग्रेस अधिवेशन, उन्नीस सौ उनतीस तीस का कांग्रेस अधिवेशन, या फिर हम लोग उन्नीस सौ उनतीस कर लेते हैं, तीस अपने आप ही हो जाता है वो। चलो उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस अधिवेशन, उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस अधिवेशन। बात कर रहा हूं मैं आपकी लाहौर अधिवेशन की। तो कांग्रेस का हुआ था लाहौर अधिवेशन, जिसके अध्यक्ष बनाए गए थे जवाहरलाल नेहरू। और जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया था कि जवाहरलाल नेहरू ने 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को, 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को क्या किया था बेटा, लाहौर में रावी नदी के किनारे, लाहौर में रावी नदी के तट पर, लाहौर में रावी नदी के तट पर इन्होंने तिरंगा झंडा फहराया था। इन्होंने क्या किया था बेटा, तिरंगा झंडा फहराया था। और तिरंगा झंडा फहरा कर ही इन्होंने एक स्टेटमेंट बोला था, क्या, I am a completely socialist, यानी कि मैं एक, I am a completely nationalist and socialist and I want to make this country this type of, मतलब ऐसा बोला था इन्होंने कि मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूं, मैं एक समाजवादी और गण, शिवम कुमार तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये किसने कहा था? रुक जाओ, लगा होगा, ठीक है ना। पूरी इतिहास के सारे लोगों के स्टेटमेंट जब मैं लेकर आया हूं तो रुक जाओ, थोड़ा सा समय दो, ठीक है ना। और बार बार कॉपी पेस्ट करोगे तो घुस के हम उठा के पटक देंगे तुमको। सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। तसल्ली मिल गई, शांति हो गई मन में ना, अब तुम्हें स्वर्ग पहुंच जाओगे ना, अब तो स्वर्ग स्वर्ग निकल लो अब, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस होगा क्या? सुभाष चंद्र बोस होगा यार, कहां पे क्या क्या सुभाष चंद्र बोस होगा? ये वाला बेटा, इसका आंसर जवाहरलाल नेहरू है। मैं पूरी कहानी तो बता रहा हूं इसको, ठीक है। हाँ, तो मैंने क्या बोला, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर में रावी नदी के तट पर तिरंगा झंडा फहराया गया और तभी जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूँ और मैं, मैं इस देश को भी ऐसा ही बनाना चाहता हूँ, ठीक है ना। हाँ, युवा तुर्क बेटा चंद्रशेखर है, युवा तुर्क जो है वो चंद्रशेखर ही है, बिल्कुल सही है, Chandrashekhar is the right answer, ठीक है ना। हाँ सही कह रहे गुरु जी, फ्री में मत पढ़ाया करो, पैसा लिया करो, ये सब गधे हैं, ठीक है। और चलो कोई नहीं, एक घंटा सोलह मिनट हो गया ना, पंद्रह मिनट की और बात है, खत्म कर ही रहा हूं वैसे भी। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला, तो ये आपको समझ में आ गया, इसका आंसर होगा यदि, अच्छा क्वेश्चन क्या है, यदि हम पाकिस्तान की मांग स्वीकार नहीं किए तो देश में अनेक पाकिस्तान बन जाएंगे। ये स्टेटमेंट किसका है? वल्लभ भाई पटेल। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर है, सही आंसर बताया बच्चा, है ना। यदि हम पाकिस्तान की मांग स्वीकार नहीं करेंगे तो इस देश में कई पाकिस्तान बन जाएंगे, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल का ही स्टेटमेंट था, याद रखना है। तभी पटेल के कहने पर पटेल और नेहरू ने ये बात स्वीकार कर ली थी। बिल्कुल सही बताया बच्चा, बिल्कुल सही बताया, आपका बिल्कुल आंसर सही है, है ना। इसका आंसर है Sardar Patel, Sardar Patel is the right answer, बिल्कुल सही है। और सरदार पटेल के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में हम पहले ही दे चुके हैं। अगला, अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान तलवार के बल पर ही जीता गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी। ये कहा था आपका एल्गिन सेकंड ने, ये कहा था आपका एल्गिन द्वितीय ने, ये आपका एल्गिन सेकंड ने कहा था। हमने सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए सिर कटवाना बेहतर समझा। हमने सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए क्या बेटा, सिर कटवाना बेहतर समझा, जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है ना। तो इसका आंसर एल्गिन सेकंड है और इसका आंसर है जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, भारत का विभाजन मेरी लाश पर होगा, ऐसा गांधी जी ने कहा, ठीक है ना। क्योंकि मौलाना अबुल कलाम जो आजाद थे, मौलाना अबुल कलाम आजाद के स्टेटमेंट के बाद ही ये स्टेटमेंट आया था, क्या कि भारत का विभाजन मेरी लाश पर होगा, जब तक मैं जीवित रहूंगा तब तक भारत का विभाजन नहीं होगा, ये कहा था आपका महात्मा गांधी के द्वारा। यह एक ऐसा चेक था, इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि जब क्रिप्स मिशन आया था, जब क्रिप्स मिशन आया था, ठीक है ना, तो क्रिप्स मिशन के बारे में 23 मार्च 1942 को, 23 मार्च 1942 को जब क्रिप्स मिशन आया था, स्टेफोर्ड क्रिप्स जब हमारे भारत आए थे कि हमारा सेकेंड वर्ल्ड वॉर में साथ दो, है ना, तब क्या गांधी जी ने कहा था, यह एक ऐसा चेक था, समझिएगा, गांधी जी ने कहा था it's a post dated cheque, जिसका बैंक नष्ट होने वाला है, ये लाइन जोड़ी थी जवाहरलाल नेहरू ने, तो याद रखना है आपको। तो इस स्टेटमेंट में दो लाइनें हैं, यह पोस्ट डेटेड चेक था, यह उत्तर दिनांकित चेक था, तो गांधी जी आंसर है। इस चेक का बैंक पहले ही से नष्ट होने वाला था, इसका आंसर जवाहरलाल नेहरू है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन होंगे आपके, ठीक है ना। तो अगर अगर आपका गांधी जी और जवाहरलाल नेहरू दोनों ऑप्शन होते तब आपका आंसर गांधी जी लगाना है, लेकिन कभी ऑप्शन में अगर गांधी जी ना हो तो जवाहरलाल नेहरू पेश कर दीजिएगा, कोई दिक्कत। तो आपको ये क्रिप्स मिशन के दौरान किया गया स्टेटमेंट है। अगला, हमने घुटने टेक कर रोटी मांगी किंतु उत्तर में हमको पत्थर मिला। सिंपल सी बात है, हमने घुटने टेक कर रोटी मांगी लेकिन हमको क्या मिला बेटा, पत्थर मिला। ये कब कहा गया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन से ठीक पहले। सविनय अवज्ञा आंदोलन से पहले जब गांधी जी ने, गांधी जी ने बेटा, गांधी जी ने, गांधी जी ने कितनी मांग रखी थी, जल्दी बताइए, गांधी जी ने कितनी मांग रखी थी और मोहम्मद अली जिन्ना ने कितनी मांग रखी थी?
जल्दी बताइए, गांधी जी ने कितनी मांग रखी थी? गांधी जी ने जो मांग रखी थी वो लॉर्ड इरविन के सामने रखी थी। गांधी जी ने लॉर्ड इरविन के सामने कितनी मांगे रखी थी और जिन्ना ने कितनी मांगे रखी थी? चलो एक आंसर मैं बता देता हूं, जिन्ना ने चौदह सूत्री मांगे रखी थी। जिन्ना ने चौदह सूत्री मांगे रखी थी। चौदह सूत्री मांग किसने रखी थी? मोहम्मद अली जिन्ना ने। अच्छा, गांधी जी ने मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम कहा है, याद रखना है आपको, ठीक है ना। तो मोहम्मद अली जिन्ना को गांधी जी ने क्या कहा है? कायदे आजम कहा है, ये बात आपको याद रखनी है। अच्छा, तो गांधी जी ने कितनी मांगे रखी थी? वेरी गुड, ग्यारह मांगे। गांधी जी ने कितनी मांगे रखी थी? ग्यारह सूत्री मांगे। बहुत बढ़िया है, बिल्कुल सही आपने बताया। तो लॉर्ड तो ग्यारह जो सूत्री मांगे रखी थी वो पूरी नहीं करी थी लॉर्ड इरविन ने, ठीक है ना। तब गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात कही थी और ये स्टेटमेंट दिया था। तो आपका आंसर क्या है इसका? इसका आंसर महात्मा गांधी ने कहा था और सविनय अवज्ञा आंदोलन से ठीक पूर्व। चलो अगला क्वेश्चन क्या है? अच्छा, ये तो आपको पता ही होगा, आसान है, अगर आपने स्वामी दयानंद सरस्वती को अच्छी से पढ़ा है तो आपको याद रहेगा। जो स्वदेशी राज्य होता है वो सर्वोपरि एवं उत्तम होता है। स्वदेशी राज्य उत्तम होता है, यानी स्वदेशी पर जिसने फोकस किया है वो कौन है? स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती। अच्छा, एक मैं क्वेश्चन बताता हूं आपको। यदि आपसे पूछा जाए भारत का भारत का मार्टिन लूथर किसे कहते हैं? भारत का मार्टिन लूथर किसे कहते हैं? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी को कहते हैं। भारत में अशांति का का जनक किसे कहते हैं? तो भारत में अशांति का जनक भी स्वामी दयानंद सरस्वती को कहते हैं। किसने कहा था? किसने कहा था? तो वैलेंटाइन शिरोल ने। वैलेंटाइन शिरोल ने। तो वैलेंटाइन शिरोल ने, समझिएगा, वैलेंटाइन शिरोल ने कहा था कि अगर हम संस्था की बात करें, यदि हम लोग संस्था की बात करें तो आर्य समाज एक ऐसी संस्था है जो भारत में अशांति फैला रही है। तो भारत में अशांति कौन फैला रहा है? आर्य समाज फैला रहा है। तो आर्य समाज के संस्थापक कौन है? स्वामी दयानंद सरस्वती हैं। लेकिन वैलेंटाइन शिरोल ने एक आदमी को डायरेक्टली कह दिया था कि तुम्हारी वजह से ही अशांति है, वो है बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, तो भारत में अशांति के जनक दो आपके माने जाते हैं, एक दयानंद सरस्वती जी माने जाते हैं और एक आपके बाल गंगाधर तिलक माने जाते हैं। यदि क्वेश्चन पूछा जाए कि स्वराज शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था, स्वराज की बात की जाए या स्वदेशी की बात की जाए, तो स्वराज या स्वदेशी के प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने किया था। फिर इसके बाद बाल गंगाधर तिलक आते हैं, इन्होंने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, Swaraj is my birth right and I shall be taken it. चलिए, भारतीय संस्कृति पूरी तरह से हिंदू है, ना इस्लामी और ना ही कुछ अन्य, वह सबका संयोजन है। दास्ता का नया चार्टर, इंकलाब जिंदाबाद, ये सब नारे किसके हैं बेटा? फटाफट बताइए।
फटाफट बताइए, भारतीय संस्कृति पूरी तरह से ना तो हिंदू है ना तो इस्लामी है, वो सभी का संयोजन है। ऐसा स्टेटमेंट आपका कौन दे सकता है? सिर्फ बापू यानी कि महात्मा गांधी दे सकते हैं। दास्ता का नया चार्टर शुरू हो गया है, है ना, तो ये कहा था जवाहरलाल नेहरू ने। फिर इंकलाब जिंदाबाद, यहां से क्वेश्चन बनता है, इंकलाब जिंदाबाद से मैं कुछ क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है। इंकलाब जिंदाबाद, पहले तो आप लोग को इंकलाब जिंदाबाद के जितने भी क्वेश्चन आते हैं पहले वो बता दो। आपको जितना इंकलाब जिंदाबाद के बारे में पता हो पहले उसको बता दो, फिर मैं आपको आंसर बताऊंगा। गांधी जी ने भगत सिंह को फांसी से क्यों नहीं बचाया? बेटा अवधेश, इसको तुम ऑनलाइन, अगर मैं अगर आपको ऑनलाइन बताऊंगा ना तो फिर नहीं समझ में आएगा, ठीक है। बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जिसका एक माहौल होता है, समय होता है, उस पर वही सब बात की जाती है ऐसे टॉपिक पर, ठीक। वरना लोग तो, हम तो पढ़ा रहे हैं ना, हम तो आपको पढ़ा रहे हैं, जब लोग हमको डिसलाइक करते चले जा रहे हैं, ठीक है, आपको, आप भी कभी कुछ अच्छा करो, कुछ भी करोगे तो कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। कुछ लोग तो आपके, जब आप सक्सेस पाओगे तो भी कुछ लोग कहेंगे अबे जुगाड़ से हो गया है। अगर आपका सिलेक्शन हो जाए तो कुछ लोग तो कहेंगे अबे जुगाड़ से हो गया। कहो आपके परिवार वालों में ही कुछ परिवार वाले ऐसे हों जो कहें अरे जुगाड़ से हो गया होगा, पैसे देके भर्ती हो गया होगा, ठीक है ना। तो ये सब चीजें अभी बात करने लायक नहीं है। चलो, तो गुड़िया यादव, अजय बनारसी, सम्राट मौर्य, इसका आंसर क्या लगाएंगे? मोहम्मद प्रिय ने लोग, मोहम्मद इकबाल ने लोकप्रिय बनाया। और बताओ बेटा, जल्दी बताओ फटाफट। चलिए हम बात करते हैं इस पर। तो इंकलाब जिंदाबाद अगर पूछा जाए यह नारा किसने लिखा है, लिखा किसने है, तो आपका आंसर आएगा मोहम्मद इकबाल ने। यह नारा लिखा किसने है, तो मोहम्मद इकबाल ने। इस नारे को, नारे को सर्वप्रथम, सर्वप्रथम सभा में किसने प्रयोग किया, सभा में किसने प्रयोग किया, तब आपका आंसर आएगा हसरत मोहानी। तब आपका आंसर आएगा हसरत मोहानी। लेकिन इंकलाब जिंदाबाद नारे को प्रसिद्ध किसने बनाया, प्रसिद्ध किसने बनाया, जन जन तक किसने किस जन जन तक पहुंचाया, तब आपका आंसर आएगा भगत सिंह। तब आपका आंसर आएगा भगत सिंह। ठीक है, चलो तो ये इसके आंसर हैं। अगला क्वेश्चन, दिल्ली चलो, सिंपल सी बात है, सुभाष चंद्र बोस। दिल्ली चलो, सुभाष चंद्र बोस। दिल्ली चलो के साथ साथ जय हिंद सुभाष चंद्र बोस। इसी के साथ साथ तुम मुझे खून दो, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। ये सब आंसर किसके हैं? सुभाष चंद्र बोस के। सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था? 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे को कटक उड़ीसा में। पिता का नाम है जानकीनाथ बोस और माता का नाम है प्रभावती। टोटल इनकी चौदह संतानें थी, लेकिन ओके ऑनलाइन 700 प्लस लोग हैं। लाइक केवल एक क्यों भाई, लाइक करें सर के लिए। अच्छा हाँ, लाइक सिर्फ बेटा लाइक है वन पॉइंट एक हजार इक्यानवे, ठीक है। सात सौ छब्बीस लोग अभी हमको देख रहे हैं, आठ सौ के आसपास, पाँच सौ मान के चलो। चलो यदि बेटा आदित्य यादव, यदि आप कोई भी किताब सही से पढ़ लेंगे ना, तो गांधी जी ने जो ग्यारह सूत्री मांगे रखी थी उसमें साफ साफ उसमें उन्होंने लिखाया था, क्या लिखाया था? मेरे सभी राजनीतिक बंदियों को छोड़ दिया जाए, ना कि क्रांतिकारियों को। बस इतना हिंट मैं दे रहा हूं आपको, बाकी आप अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है ना, आपको खुद पता चल जाएगा हर चीजें। आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन देखता हूं। हाँ, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, मोहम्मद इकबाल। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, और मोहम्मद इकबाल ही वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने सर्वप्रथम द्वि राष्ट्र सिद्धांत दिया था, यानी इस देश के दो टुकड़े कर दिए जाएं, सबसे पहला सिद्धांत भी मोहम्मद इकबाल ने ही दिया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, हम अल्पसंख्यकों की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध हैं, पर अल्पसंख्यकों की इच्छाओं को बहुसंख्यकों पर थोपा नहीं जा सकता। नॉर्मल सा है सर, ये पता नहीं डिसलाइक कौन कर रहा है। अरे मरने दो यार, जिसको मरना है मर जाएगा, ठीक है ना। कुछ अच्छे काम करके मर जाएंगे, कुछ बुरे काम करके मर जाएंगे, हमें ये सब ना बताया अगर हम खून जलने लगता है मेरा। चलो क्वेश्चन है, हल हम अल्पसंख्यकों की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध हैं, पर अल्पसंख्यकों की इच्छाओं को बहुसंख्यकों पर थोपा नहीं जा सकता, किसने कहा था? तो फटाफट बताइए किसने कहा था। देखो मैं आपको बताता हूं क्यों कहा था। हम अल्पसंख्यकों की रक्षाओं के लिए प्रतिबद्ध हैं, मतलब कि हम इनकी रक्षा के लिए प्रतिबद्ध हैं, मतलब किसके लिए? मुसलमान। मुसलमान, और मुसलमान की इच्छा क्या है? पाकिस्तान। हम मुसलमान की इच्छा क्या है? पाकिस्तान। तो मुसलमान पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, तो अब इनको अलग करा जाए तो क्या इनकी इच्छा को इनके ऊपर थोपा जा सकता है? नहीं। तो क्लीमेंट एटली, क्या बेटा? लॉर्ड क्लीमेंट एटली, ठीक है ना। तो क्लीमेंट एटली जी का बेटा ये आपका स्टेटमेंट है, लॉर्ड एटली का, ठीक है। लॉर्ड क्लीमेंट एटली आपको पता ही है, सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाने के बाद लेबर पार्टी के नेता क्लीमेंट एटली भारत के सॉरी ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने थे और इन्होंने घोषणा कर दी थी कि सभी को आज़ादी का अधिकार है, आपको पता होना चाहिए। अच्छा, क्लीमेंट एटली के बारे में आपको और बता देता हूं कि क्लीमेंट एटली साइमन कमीशन जो मैं आया था, साइमन कमीशन, साइमन कमीशन में टोटल कितने मेंबर थे? सात। उन्हीं सात में से एक थे क्लीमेंट एटली। याद रखना है आपको, बहुत कम लोग को पता है, आपको पता होना चाहिए कि जो साइमन कमीशन आया था आया था भाई, साइमन कमीशन आया था। तो साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को बंबई पहुंचा था ना, जब काली पट्टी बांध कर कहा था गो बैक साइमन कमीशन, क्योंकि सातों सातों अंग्रेज थे, है ना, कोई भारतीय सदस्य नहीं था। सर मैं आपका यूपी स्पेशल क्लास देख रहा हूँ, बहुत मजा आ रही है सर, you are great, मेरे पास शब्द नहीं है, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चलो आगे बढ़ा जाए, तो इसका आंसर क्या लगाना है? क्लीमेंट एटली। आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस बता ही चुका हूं। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, राजेंद्र प्रसाद भारत के आजाद शत्रु हैं, मैंने आपको बताया ही, राजेंद्र प्रसाद को आजाद शत्रु कहा जाता है, मैंने आपको बता दिया पहले ही, राजेंद्र प्रसाद को आजाद शत्रु कहते हैं, देश रत्न कहते हैं, भारत भूख से मर रहा है। ये तीन क्वेश्चन के आंसर क्या होंगे? इन तीन क्वेश्चन के आंसर क्या होंगे? 29, 30, 31। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, वक्त आने पर तुम्हें बता देंगे हमें आसमां, अभी से हम क्या बताएं कि क्या हमारे दिल में है। फटाफट बताइए जल्दी से। एमजीआर विकास गेमिंग, बेटा कितनी बार कॉपी पेस्ट करोगे, मैंने आपको, मैंने आपका पढ़ लिया है कमेंट, बिल्कुल सही है। आशफुल्ला खां, अरे गलत हो रहा बेटा, देखो समझो, मैं बताता हूं आपको, मैं बताता हूं आपको। एक एचआरए बना था, एचआरए, एचआरए, एचआरए की स्थापना 1924 में हुई थी कानपुर में। एचआरए की स्थापना 1924 में कानपुर में हुई थी और एचआरए के लोगों ने क्या किया था बेटा, आ, ट्रेन लूट ली थी, यानी काकोरी कांड। आपको तो पता ही है क्या हुआ था बेटा, काकोरी कांड हुआ था। कब हुआ था? 9 अगस्त 1925 को। तो जो काकोरी कांड हुआ था, है ना, जो ट्रेन लूटी गई थी 8 डाउन ट्रेन, उस ट्रेन का नाम क्या था? 8 डाउन ट्रेन, ठीक है ना। तो इनको सबको पकड़ लिया गया था। पकड़ने के बाद, पकड़ने के बाद काकोरी षड्यंत्र मुकदमा चलाया गया था, जिसके तहत कौन कौन पकड़ा गया था भाई, जिसके तहत कुछ लोगों को फांसी दी गई थी और कुछ लोगों को जेल में बंद कर दिया गया था। तो फांसी किसको किसको दी गई थी? राम प्रसाद बिस्मिल को, अशफाक उल्ला खां को, राजेंद्र लाहिड़ी को, राजेंद्र लाहिड़ी को और रोशन सिंह को। यदि किसी ने मेरा अभी तक गांधी निरा वाला 5 क्लास नहीं देखी है तो उनको देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। रोशन सिंह को इलाहाबाद जेल में फांसी दी गई थी, रोशन सिंह को इलाहाबाद जेल में फांसी दी गई थी। राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा जेल में फांसी दी गई थी। राम प्रसाद बिस्मिल को गोरखपुर जेल में फांसी दी गई थी और अशफाक उल्ला खां को फैजाबाद जेल में फांसी दी गई थी। ठीक है, तो राम प्रसाद बिस्मिल का स्टेटमेंट है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, इस धरती के दूध का कर्ज उतारना बाकी रह गया है। ये स्टेटमेंट आपका अशफाक उल्ला खां का है। अगला, राजेंद्र प्रसाद भारत के आजाद शत्रु हैं। आजाद शत्रु कहकर गांधी जी ने पुकारा था राजेंद्र प्रसाद को।
नियम समिति के अध्यक्ष, नियम समिति के अध्यक्ष, संचालन समिति के अध्यक्ष, ठीक है ना। तो नियम समिति हो गया, संचालन समिति हो गया, संविधान सभा के अध्यक्ष, संविधान सभा के अध्यक्ष, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष, ये सब आंसर क्या लगाना है आपको? ये सब आंसर आपको लगाना है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। झंडा समिति के अध्यक्ष, झंडा समिति के अध्यक्ष, तो झंडा समिति के अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, नियम समिति के अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, संचालन समिति के अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष भी आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, भारत भूख से मर रहा है। अब जब भूख प्यास वाली यानी पैसे वाली बात करते हैं तो सिंपल सी बात है, हम लोग दादा भाई नौरोजी के पास चलेंगे, दादा भाई नौरोजी के पास चलेंगे। किताब का नाम है poverty and un British rule in India, poverty and un British rule in India, ठीक है ना। पहली बार राष्ट्रीय आय का आकलन भी किसने किया था? पहली बार राष्ट्रीय आय का आकलन भी किसने किया था? बीस रुपए बताया था ना। पहली बार राष्ट्रीय आय का आकलन भी किसने किया था? तो दादा भाई नौरोजी ने किया था। चलिए बाकी बातें हम लोग बाद में करेंगे इसके बारे में। अब देखो बहुत सारे बच्चों को परेशानी होती है, कुछ लोग कहते हैं सर महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? हाँ देखो कुछ लोग कहते हैं सर महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? सर कुछ लोग सो गए हैं, कुछ लोग चले गए हैं, चले जाने दो भाई, जिसको जाना है चला जाएगा, उसको कोई रोक थोड़ा ना पाएगा। चलो अब कुछ लोग कहेंगे सर इसमें कितने क्वेश्चन है, सर अभी कितना बाकी है, है ना। उनकी उनकी औकात ही नहीं है भाई पढ़ने की, उनको सिर्फ बैठे बिठाए नौकरी मिल जाए, ऐसे थोड़ा मिल जाएगी, ऐसे नहीं मिल जाएगी, ठीक है ना। कुछ लोग सफर तय करते ही नहीं है और शुरू करते हैं कि भैया कितना दूर चलना है, ठीक है, ऐसे लोगों का कुछ नहीं हो सकता। चलो तो अब देखो क्वेश्चन बनता है, कुछ लोग कहते हैं सर अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? सर इसमें लूसेंट में कुछ और लिखा है, उसमें कुछ और लिखा है, मैं क्या नाम करूं, ठीक है ना। तो क्या करा जाएगा समझिएगा। जो अर्धनग्न फकीर अगर आपसे पूछा जाए, यहाँ पे दो स्टेटमेंट पूछे जाते हैं, एक अर्धनग्न फकीर पूछा जाता है, एक अर्धनग्न फकीर पूछा जाता है, और एक आपसे पूछा जाता है दूसरा देशद्रोही फकीर। एक आपसे पूछा जाता है देशद्रोही फकीर। ये दो क्वेश्चन के आंसर है। तो मैं आपको समझा देता हूं कि जो गोल मेज सम्मेलन हुआ था, क्या हुआ था बच्चा? गोल मेज सम्मेलन, यहां पर समझते हैं हम लोग, हुआ था गोल मेज सम्मेलन। तो गोल मेज सम्मेलन कितने हुए थे बेटा? तीन हुए थे। 1930 में पहला गोल मेज सम्मेलन कितने हुए थे? तीन हुए थे। 1930 में हुआ था, 1931 में हुआ था, 1932 में हुआ था। फिर आपका गांधी गांधी जी और भीमराव अंबेडकर के बीच में पूना समझौता होगा, तो 30, 31, 32 में हुआ था। तो गांधी जी ने किसमें भाग लिया था? दूसरे वाले में। फिर गांधी जी, सब लोग अपनी अपनी बात करने लगे, सब लोग अपनी अपनी बात करने लगे। गांधी जी ने सोचा था कि हम सबकी बात करेंगे, लेकिन लोग अपनी अपनी बात कर रहे थे। कोई दलित वर्ग के लिए बात कर रहा था, कोई मुस्लिम वर्ग के लिए बात कर रहा था, कोई ईसाई वर्ग के लिए बात कर रहा था। सब लोग जब अपनी अपनी बात कर रहे थे तब गांधी जी ने उठाया बोरी बिस्तरा और जाने लगे। जब जाने लगे तब विंस्टन चर्चिल का स्टेटमेंट था, है ना, it's a half naked saint, यानी कि विंस्टन चर्चिल, विंस्टन चर्चिल। तो विंस्टन चर्चिल ने इनको अर्धनग्न फकीर कहा है, जबकि देशद्रोही फकीर इनको फ्रैंक मोरिस ने कहा है। याद रखिएगा। तो कुछ लोग क्या करते हैं, इसको उल्टा उल्टा कर देते हैं, कहते हैं इसने ये कहा है, उसने ये कहा है। याद रखिएगा, विंस्टन चर्चिल ने कहा है अर्धनग्न फकीर। देशद्रोही फकीर जो है वो पत्रिका में निकाला गया था, है ना, और वो पत्रिका का वो पत्रिका का संबंध किससे था? फ्रैंक मॉरिस से था। याद रखना है आपको। और गांधी जी ने कौन से सम्मेलन में भाग लिया था? तो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। यह आपका लंदन के जेम्स पैलेस में हो रहा था और दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। या क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि कांग्रेस ने किस सम्मेलन में भाग लिया था, कांग्रेस ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, तब आपका आंसर आएगा दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। कांग्रेस का अधिवेशन तीन दिन का तमाशा है, अश्वनी कुमार दत्त। कांग्रेस जो है वो तीन दिनों का तमाशा है, ये किसने कहा था? तो अश्वनी कुमार दत्त ने कहा था। तो तीन दिनों का तमाशा कहकर अश्वनी कुमार दत्त ने कांग्रेस को संबोधित किया है। अगला क्वेश्चन, पब्लिक सेफ्टी बिल भारतीय गुलामी का नंबर एक विधेयक है। आपको पता ही है, आपको पता है भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने मिलकर, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने मिलकर, है ना, public safety bill, public safety bill और trade dispute bill, public safety bill और ट्रेड डिस्प्यूट बिल के चक्कर में ही बम फेंक दिया था। आपको ये पता है कि नहीं पता? अरे हाँ कि ना? तो पब्लिक सेफ्टी बिल भारतीय गुलामी का नंबर एक विधेयक है, ये किसने कहा है? तो मोतीलाल नेहरू ने। ये किसने कहा था बच्चा? तो आपका आंसर आएगा मोतीलाल नेहरू जी ने कहा था। पब्लिक सेफ्टी बिल भारतीय गुलामी का एक नंबर विधेयक है। ठीक है, अगला, राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म मात्र, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म मातृभूमि की रक्षा के लिए हुआ है और आ, हुआ है रक्षा के हित के प्रमुख भारतीय तथा, वही सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है। कहने का मतलब यह है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म मातृभूमि की रक्षा के लिए हुआ है, जिसका जो किसके द्वारा किया गया है, ह्यूम साहब के द्वारा किया गया है। लेकिन इतना बड़ा स्टेटमेंट ना आकर पेपर में जो आता है वो इतना आता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म मातृभूमि की रक्षा के लिए हुआ है, ये किसने कहा था, ये पूछा जाता है क्वेश्चन आपसे सीधे सीधे। इसके बाद ह्यूम स्वतंत्रता के पुजारी थे, ह्यूम स्वतंत्रता के पुजारी थे, आपको ये बताना है, फटाफट बताइए।
सर आप बहुत जबरदस्त पढ़ाते हैं, धन्यवाद। सर इस क्लास को मैराथन में चेंज कर दीजिए, कल संडे है। अरे भाई यार क्या बात वही है ना, मैं डेढ़ घंटे पढ़ाऊँ, दो घंटे पढ़ाऊँ, मैराथन पढ़ाऊँ, क्या मतलब है। लाला जी ने कहा, चलिए मैं इनका पूरा स्टेटमेंट बताता हूँ। सर इतिहास से प्रेम हो गया आपसे पढ़कर, अभी तो मैंने कुछ पढ़ाया ही नहीं है, अभी तो मैंने नॉर्मली पढ़ाया। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म मातृभूमि रक्षा के लिए हुआ है और जो ह्यूम के द्वारा स्थापित किया गया है, ये कहा था आपका एनी बेसेंट ने, ये आपका कहा था एनी बेसेंट ने। देखिए मैं आपको बताता हूँ, जब आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया था, जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड, तो जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, वैसाखी के दिन ऐसा कांड हुआ था, आपको तो पता ही है बाकी सारी चीजें। फिर आ, इस हत्याकांड के बाद एनी बेसेंट ने सारा दोष किसके ऊपर लगाया? सारा दोष लगाया महात्मा गांधी के ऊपर, ठीक है ना, महात्मा गांधी के ऊपर। तो महात्मा गांधी के ऊपर पूरा जलियांवाला बाग हत्याकांड का दोष लगा दिया। अच्छा क्वेश्चन बनता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के दौरान जो गांधी जी थे वो कहां पर थे? तो आपका आंसर आएगा पलवल हरियाणा में उनको पकड़ लिया गया था। गांधी जी को पलवल हरियाणा में पकड़ लिया गया था और ऊपर जाने नहीं दिया गया, मतलब पंजाब जाने नहीं दिया गया था। तो एनी बेसेंट ने सारा दोष गांधी जी के ऊपर लगाया। जब गांधी जी ने क्या कहा कि हम लोग क्या चलाएंगे, असहयोग आंदोलन। जब गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को चलाने की बात कही थी, तब एनी बेसेंट ने महात्मा गांधी को क्या कहा था कि गांधी जी अभी राजनीति में बच्चे हैं, याद रखना है आपको, तो राजनीतिक बच्चा, ठीक है, गांधी जी अभी राजनीति में बच्चे हैं, यानी गांधी जी को पॉलिटिकल चाइल्ड कहकर किसने पुकारा था? एनी बेसेंट ने। किस कांड के बाद? जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। अच्छा इसको समझो क्या है, ह्यूम स्वतंत्रता के पुजारी हैं। पूरा स्टेटमेंट नहीं है, मैं आपको पूरा स्टेटमेंट बोल दे रहा हूं। ह्यूम स्वतंत्रता के पुजारी हैं, ह्यूम स्वतंत्रता के पुजारी हैं, लेकिन कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है। तो कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है, ये भी स्टेटमेंट किसका है? लाला लाजपत राय जी का है। तो ह्यूम स्वतंत्रता के पुजारी हैं, लेकिन कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है, ये कहा किसने कहा था? तो लाला लाजपत राय। पूरा स्टेटमेंट है। पंजाब का सिर, पंजाब केसरी, पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है ना, ये सब स्थापना इन्होंने की है। भारत ने अपनी आवाज कांग्रेस से पाई है, भारत ने अपनी आवाज कांग्रेस से पाई, इसका पूरा स्टेटमेंट ये है, भारत ने अपनी आवाज कांग्रेस से पाई है, वरना भारत की आवाज में दम ही नहीं था कि भारत की आवाज में इतनी शक्ति ही नहीं थी कि वो ब्रिटिश सरकार तक पहुंच पाए। ये इसका पूरा स्टेटमेंट हुआ करता था। तो इसका आंसर क्या लगाना है आपको?
इसका आंसर क्या लगाना है बेटा? आपको पता होना चाहिए कि जिसने बीएचयू की स्थापना की है, बीएचयू की स्थापना 1916 किसने की बेटा? ट्रिपल एम। ट्रिपल एम का मतलब मदन मोहन मालवीय। तो मदन मोहन मालवीय ने कहा था, मदन मोहन मालवीय ने कहा था कि भारत ने अपनी आवाज कांग्रेस से पाई है। मदन मोहन मालवीय को महामना कहकर किसने पुकारा है? मैंने आपको बताया कि मदन मोहन मालवीय को महामना दो लोगों ने कहा है, एक आपका महात्मा गांधी ने कहा है और एक आपका रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा है। यानी दोनों ने मिलकर कहा था महामना की उपाधि इन दोनों ने दी थी, ठीक है ना। मदन मोहन मालवीय आ, मदन मोहन मालवीय 1916 में बीएचयू की स्थापना करी। और भी कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो आपका जो आपका क्या हुआ था बेटा 1916 में, 1916 में आपका हुआ था लखनऊ पैक्ट। 1916 में आपका लखनऊ समझौता हुआ था। तो लखनऊ समझौते का प्रमुख विरोध किसने किया था? इस लखनऊ समझौते का प्रमुख रूप से विरोध किसने किया था? तो मदन मोहन मालवीय ने किया था। यानी कि जब कांग्रेस मुस्लिम लीग से हाथ मिला रही थी और गरम दल नरम दल भी एक हो गए थे, तो कांग्रेस जब मुस्लिम लीग से हाथ मिला रही थी तो लाहौर समझौते का प्रमुख विरोध किसने किया था? आपका मदन मोहन मालवीय ने किया था, ठीक है। अगला अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस की आवाज जनता की आवाज नहीं है और हमारा आदर्श दया याचना नहीं आत्मनिर्भरता है। ये अड़तीस नंबर क्वेश्चन और उनतालीस नंबर क्वेश्चन बताइए। हमारा आदर्श दया याचना नहीं आत्मनिर्भरता है, ये किसने कहा था? जल्दी बताइए। कांग्रेस की आवाज जनता की आवाज नहीं है, फटाफट बताइए, फटाफट। ये नहीं बता सकते, ये तो बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है सर, आप बहुत जहर पढ़ाते हैं। ये नॉर्मल सा क्वेश्चन नहीं है, ये आप नहीं बता सकते क्योंकि मैंने भी आपको ये नहीं पढ़ाया है। देखो अभी तक जितना भी है वो सब मैंने आपको पढ़ाया, जो अभी तक है वो सब कुछ मैंने पढ़ाया था, लेकिन ये दो स्टेटमेंट अभी तक मैंने पूरे यूट्यूब पे पढ़ाए ही नहीं है, है ना। ये स्टेटमेंट तो ये आपको दिक्कत होगी पढ़ाने में। तो कांग्रेस की आवाज जनता की आवाज नहीं है, ये कहा था आपका फिरोज शाह मेहता, ये कहा था आपका फिरोज शाह मेहता। फिरोज शाह मेहता आपके उदारवादी दल के नेता हैं। और हमारा आदर्श दया याचना नहीं आत्मनिर्भरता है, ये कहा था आपका बाल गंगाधर तिलक ने। ये स्टेटमेंट है बाल गंगाधर तिलक का, ये स्टेटमेंट है फिरोज शाह मेहता का। अब तो आप बता जाएंगे, अब आप बता ले जाएंगे, ये तो ये तो हमने कई बार पढ़ाया है, ये तो हमने आपको कई बार पढ़ाया है। हमारे इटावा में कोई इतना बढ़िया नहीं पढ़ाता है गुरुजी, आप धन्य हैं। धन्यवाद शिवम कुमार जी। बेटा पढ़ लो, थोड़ा सा पढ़ लो, बस खत्म होने वाला है, ज्यादा नहीं है। सत्तर सत्तर क्वेश्चन के आसपास है। देखो बहत्तर क्वेश्चन उपाधियां उपनाम के लाए थे और सत्तर बहत्तर क्वेश्चन ही आपके स्टेटमेंट वाले हैं। पूरे इतिहास के स्टेटमेंट हम लोग पढ़ रहे हैं ना, पूरे इतिहास के, यानी कि अब इससे ज्यादा किसी किताब में नहीं मिलेगा आपको। कहने का बस इतना मतलब है। गांधी जी मुस्लिम गोखले बनना चाहते थे, चाहते हैं। क्रिप्स मिशन पाकिस्तान का उपहास है। तिलक भारतीय अशांति के जनक हैं। इन तीनों का आंसर मैं बता देता हूं। गांधी जी मुस्लिम गोखले बनना चाहते थे, ये कहा था आपका मोहम्मद अली जिन्ना ने। किसने कहा था आपका? मोहम्मद।
अली जिन्ना ने। ये किसने कहा था? मोहम्मद अली जिन्ना ने। और ये स्टेटमेंट भी किसने कहा था? मोहम्मद अली जिन्ना ने। तो ये दोनों स्टेटमेंट किसके हैं? मोहम्मद अली जिन्ना के। और महात्मा गांधी ने मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम कहा है, ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। हाँ बेटा, तिलक भारतीय शांति के जनक हैं, यानी कि ये कहा है वैलेंटाइन शिरोल ने। आपको मैंने बताया भी है कि वैलेंटाइन शिरोल ने एक संस्था है जिसको भारत में अशांति का जनक कहा है, वो है आर्य समाज। और किस व्यक्ति को कहा है, तब आपका आंसर आएगा बाल गंगाधर तिलक को कहा है। चलो अगला, अरविंद घोष भारतीय संतोष के परिणाम हैं, जिन्ना राजनीतिक हैं, नेहरू राष्ट्रभक्त हैं, ये तो हमने बता ही चुके हैं आपको, ये रिपीट हो गया है। मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद। अच्छा, मैंने आपको मौलाना अबुल कलाम आजाद के बारे में जितनी बातें बताई हैं, मैं अपनी जनता से दरख्वास्त करूंगा, मैं अपनी जनता से दरख्वास्त करूंगा कि मौलाना अबुल कलाम आजाद के बारे में मैंने आपको जितने क्वेश्चन बताए हैं वो सब बताएं, वो फटाफट जल्दी से। तो इसका आंसर क्या है? मौलाना अबुल कलाम आजाद। मैं इसको प्यार से लिखता हूं, मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद, ठीक है ना। तो इनके बारे में मैंने आपको जितना बताया है वो सब बताएं। सर मैं नया नया स्टूडेंट हूं, गिरिजा शंकर, खुश रहो भैया। राजा राम मोहन राय नहीं बेटा, अरविंद घोष भारतीय असंतोष के परिणाम है। अमरेश का आया है राजा राम मोहन राय, है राजा राम मोहन राय, सोचो बेटा सही बता रहे हो क्या, जल्दी से। नहीं ना, इसका आंसर है बेटा वैलेंटाइन शिरोल, इसका आंसर है वैलेंटाइन शिरोल, ठीक है ना। चलो इसका आंसर बताइए, मैंने इसके बारे में पूछा आपसे। फ्रंटियर गांधी नहीं यार, मौलाना अबुल कलाम आजाद को फ्रंटियर गांधी क्यों कहेंगे, उनको हम सीमांत गांधी क्यों कहेंगे? सीमांत गांधी तो हम लोग खान अब्दुल गफ्फार खान को कहते हैं ना। हाँ, कांग्रेस के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष, ये सही आंसर है। और भारत के पहले शिक्षा मंत्री बिल्कुल सही है। सबसे युवा अध्यक्ष, सबसे ज्यादा बार अध्यक्ष रहे कांग्रेस के, ये भी आंसर सही है। ये सबसे कम उम्र के अध्यक्ष बने, बिल्कुल सही। और पत्रिका नहीं बताई आपने बेटा, हमने अबुल कलाम आजाद सबसे पहले पूरा बता दिया था, अल हिलाल अल बिलाल, ठीक है ना। और मिसाइल मैन नहीं यार, वो एपीजे अब्दुल कलाम है, ये अलग है। हाँ बिल्कुल सही, सबका आंसर आ गया। चलिए, मौलाना अबुल कलाम आजाद का स्टेटमेंट भी तो आपको याद करना है, मैंने आपको बताया नहीं था कि स्टेटमेंट है। हाँ, एक स्टेटमेंट नहीं बताया था हमने आपको कि नेहरू और पटेल ने विभाजन स्वीकार कर लिया है, यदि गांधी जी ने भी विभाजन स्वीकार कर लिया तो ये देश का दुर्भाग्य होगा, नहीं बताया था। चलो आगे।
चलो पचास तक आज कराएंगे, आज हम आपको पचास तक कराएंगे, ठीक है ना। चलिए, हिंदू मुस्लिम भारत माता की दो आंखें हैं, शिमला सम्मेलन एक दुर्घटना है। मैंने आपको बताया था शिमला सम्मेलन एक दुर्घटना है, मौलाना अबुल कलाम आजाद, है ना, ये मैंने आपको बोल रखे थे पहले से ही। शिमला सम्मेलन एक दुर्घटना है, ये किसने कहा था? मौलाना अबुल कलाम आजाद, वही जो जिनके बारे में बात हो रही है, ठीक है। हाँ, ये क्वेश्चन क्या है, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है कि हिंदू और मुसलमान, जितने भी लोग अभी देख रहे हैं, जितने भी हिंदू और मुसलमान हमको देख रहे हैं, जितने भी बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं विद्यार्थी, है ना, वो इस स्टेटमेंट पे ध्यान देंगे। हिंदू और मुसलमान दोनों भारत माता की आंखें हैं। इतना प्यारा स्टेटमेंट किसने कहा होगा? तो इतना प्यारा स्टेटमेंट किसने कहा, जल्दी बताइए, मैं आपको हिंट देता हूं। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक, या फिर साइंटिफिक साइंटिफिक सोसाइटी के संस्थापक, साइंटिफिक सोसाइटी के संस्थापक। अब बताइए आंसर क्या होगा? अब क्या आंसर होगा बेटा? आ, सर सैयद अहमद खां। बहुत बढ़िया, सर सैयद अहमद खां। तो सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना की, साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना करी। सर सैयद अहमद खान ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लिए एक किताब लिखी है जिसका नाम है असबाब ए बगावत ए हिंद। तो असबाब ए बगावत ए हिंद, असबाब ए बगावत ए हिंद, ये किताब किसकी है? तो सर सैयद अहमद खान की है। और किससे संबंधित है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। ये बता ही चुके हैं हम आपको। चलिए ये बताइए, ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, लिखा हुआ अगर मनुष्य में दिव्यता हो सकती थी तो वह नौरोजी में थी, कर्जन ने वही किया जो औरंगजेब ने किया। तो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन और अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन और अड़तालीस नंबर क्वेश्चन। मैं आपको हिंट दे देता हूं कि दोनों का आंसर एक है। मैं आपको हिंट दे देता हूं दोनों का आंसर एक है। यदि ये आपको आता है तो ये भी वही आंसर है, यदि ये आपको आता है तो ये भी वही आंसर है। यदि दोनों आपको नहीं आते, यदि दोनों आपको नहीं आते तो मैं आपको मैं आपको दूसरी हिंट देता हूं। चलिए मैं आपको अगली हिंट देता हूं। Servants of Indian society, servants of Indian society के संस्थापक हैं, सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी के संस्थापक हैं। अब बताओ, चलिए अच्छा अगला हिंट देते हैं। गांधी जी को, गांधी जी को को भारत के लिए साथ देना चाहिए, जब वो साउथ अफ्रीका में थे, साथ देना चाहिए, ये कहने के लिए उनसे साउथ अफ्रीका भी मिलने गए थे। अब बताओ, अब बिल्कुल सही बताया आपने, बहुत बढ़िया। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु भी हैं। तो इन दोनों का आंसर क्या है? गोपाल कृष्ण गोखले।
इन दोनों का आंसर क्या है बेटा? गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है ना, गोपाल कृष्ण गोखले। इनको भारतीय राजनीति का चिंतन गुरु कहते हैं। 1905 में कांग्रेस के अध्यक्ष भी बने थे, 1905 में कांग्रेस के अध्यक्ष भी बने थे और इन्होंने भारतीय राजनीति का चिंतन गुरु कहा जाता है। इन्हें हम लोग भारतीय राजनीति का चिंतन गुरु कहते हैं। तो भारतीय राजनीति का चिंतन गुरु किसे कहा जाता है? गोपाल कृष्ण गोखले को कहते हैं। और ये गांधी जी के राजनीतिक गुरु भी थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जिन्ना विभाजन चाहते हैं या नहीं, हम स्वयं विभाजन चाहते हैं। जिन्ना जी विभाजन चाहते हैं या नहीं, लेकिन हम चाहते हैं कि विभाजन हो जाए। ये स्टेटमेंट कि, किसका होगा? क्योंकि वो कई सारे पाकिस्तान बनते हुए देखना नहीं चाहते हैं, है ना। तो कई सारे पाकिस्तान बनते हुए देखना नहीं चाहते हैं, ये स्टेटमेंट किसका है? सरदार वल्लभ भाई पटेल का, है ना। तो जिन्ना विभाजन चाहते हैं या नहीं हमें नहीं पता, लेकिन हम स्वयं विभाजन चाहते हैं क्योंकि हम अपने देश में, है ना, कई पाकिस्तान बनते हुए नहीं देख सकते। चलिए अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड हमारा पथ प्रदर्शक है। इंग्लैंड हमारा पथ प्रदर्शक है। बेटा मैंने आपको बताया कि सत्तर अत्तर क्वेश्चन के आसपास है, पूरे कर लो, है ना। जब पूरे इतिहास के कर ही रहे हैं तो नौ दस मिनट में पूरे कर लेते हैं, है ना, क्यों उसको छोड़ा जाए। तो इंग्लैंड हमारा पथ प्रदर्शक है, ये किसने कहा? इंग्लैंड हमारा पथ प्रदर्शक है, ये किसने कहा? तो मैं आपको बताता हूं, सुरेंद्र नाथ बनर्जी। सुरेंद्र नाथ बनर्जी, ठीक है। चलो फटाफट याद कर लो, अब जल्दी जल्दी करते हैं। अगला क्वेश्चन है, गोखले स्वशासन के महान देवदूत हैं। गोखले स्वशासन के महान देवदूत हैं, ये आपका स्टेटमेंट किसने दिया है? तो आपका आंसर आएगा मोतीलाल नेहरू। ये आपका आंसर किसने दिया है? मोतीलाल नेहरू। तो गोपाल कृष्ण गोखले स्वशासन के महान देवदूत हैं, मोतीलाल नेहरू ने कहा है। अच्छा ये समझिए, ये समझिए, हाँ ये तीन क्वेश्चन है। गोखले भारत के प्रथम कूटनीतिज्ञ थे। क्रिप्स मिशन एक ऐसे बैंक का चेक है जो टूट रहा है। क्रिप्स शैतान का वकील है। इन तीनों का आंसर है जवाहरलाल नेहरू। इन तीनों का आंसर है जवाहरलाल नेहरू। तो मैंने आपको बताया भी था कि अगर आपसे पूछा जाए क्रिप्स मिशन के बारे में कि यह पोस्ट डेटेड चेक है तो गांधी जी आंसर है, यह पोस्ट डेटेड चेक है तो गांधी जी आंसर है, बैंक नष्ट हो रहा है या बैंक टूट रहा है तो जवाहरलाल नेहरू है, मैं एक समाजवादी हूं जवाहरलाल नेहरू है, गोखले भारत के प्रथम कूटनीतिज्ञ थे जवाहरलाल नेहरू, है ना, क्रिप्स शैतान का वकील है तो जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। चलो पचपनवा, हिंदू मुस्लिम मुख्यतः दो राष्ट्र हैं। हिंदू और मुस्लिम मुख्यतः दो राष्ट्र हैं। ये मैं आपको हिंट देता हूं, मैं आपको हिंट देता हूं कि हिंट ये है कि उसकी किताब का नाम है first war of India independence. First war of India independence, first war of India independence, ये किताब का नाम है जो हिंट मैं दे रहा हूं, वही आंसर इसका ये है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अठारह सत्तावन की क्रांति अंडमान की, अंडमान की काला पानी जेल की दीवारों पर लिख डाला। अंडमान की काला पानी जेल, जिसको कहा जाता था सेलुलर जेल, जिसको उस समय क्या कहा जाता था? सेलुलर जेल, पानी की जेल की दीवारों पर लिख दिया, दीवारों पर लिख दिया। अब बताओ क्या आंसर होगा? अब तो मैंने हिंट भी दे दिया आपको, तो इन दोनों का आंसर क्या है, इन तीनों का आंसर क्या है? वीडी सावरकर, वीडी सावरकर, ठीक है ना। क्या है बच्चा? वीडी सावरकर। कोई दिक्कत? जल्दी बताइए फटाफट, ठीक है। चलिए, वीडी सावरकर का एक और स्टेटमेंट आपको याद करना है। वीडी सावरकर का एक और स्टेटमेंट इसी के साथ आपको याद करना है। भारत को अब एक और सूत्र में, भारत को अब एक और सूत्र में बांधा नहीं जा सकता, ठीक है ना। चलो, तो भारत लिखा हुआ देखो आ गया, भारत एक और सूत्र में बंधा राष्ट्र नहीं माना जा सकता, ये भी वीडी सावरकर है। अब ये दो बताओ, मैं स्वाधीन भारत में मरना चाहता था परंतु मेरी इच्छा पूर्ण नहीं हुई। भारत के मुसलमान स्वतः एक राष्ट्र हैं। मैं स्वाधीन भारत में मरना चाहता था लेकिन मेरी ये इच्छा पूरी नहीं हुई। भारत के मुसलमान स्वतः एक राष्ट्र है। फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। मैं स्वाधीन भारत में मरना चाहता था, आसान है, जवाहरलाल नेहरू के पापा हैं मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू बहुत आगे चलकर आजादी मिली, तब तक तो जिंदा नहीं रहते बिल्कुल भी। भारत के मुसलमान स्वतः एक राष्ट्र है, इसका नाम आपने नहीं सुना होगा, Zafrul Hussain. Zafrul Hussain, Zafrul Hussain is the right answer. Bharat के मुसलमान एक स्वतः राष्ट्र है। चलिए उनसठ साठ, मैं विद्रोही हूं, स्वराज विद्रोह आवश्यक है। मैं विद्रोही हूं और स्वराज विद्रोह आवश्यक है, ये सुभाष चंद्र बोस के गुरु हैं। ये कौन है बच्चा? सुभाष चंद्र बोस के गुरु हैं। कौन होगा? चितरंजन दास, सी आर दास। हमें पाकिस्तान अथवा आत्महत्या में से एक चीज चुननी है। बहुत प्यारा क्वेश्चन। हमारे विधानसभा, हमारे उत्तर प्रदेश की विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन, राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन, ठीक है। तो आज हमें पाकिस्तान और आत्महत्या में से एक चीज चुनने के लिए कहा गया है, तो ये आपका आंसर है राजर्षि पुरुषोत्तम, नहीं, राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन का कुछ अलग होगा ना। आज हमें आ, पाकिस्तान और आत्महत्या में से एक चीज चुनने को कहा गया, पुरुषोत्तम दास टंडन नहीं होगा। इसका आंसर है उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री गोविंद बल्लभ पंत। इसका आंसर होगा गोविंद बल्लभ पंत, गोविंद बल्लभ पंत, ठीक है ना। तो ये है उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री, ठीक है ना। राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन का भी स्टेटमेंट है, ऐसे ही कुछ स्टेटमेंट है कि आज हमें पाकिस्तान या आत्महत्या में से एक चीज चुननी है। आ, ये गोविंद वल्लभ पंत का है शायद, इसको एक बार देख लीजिएगा, इसको एक बार देख लीजिएगा। मुझे 90% एक बार यह आंसर लग रहा है, और क्योंकि इन्हीं के साथ, इन्हीं के आसपास राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन भी जी थे, क्योंकि पुरुषोत्तम दास टंडन भी इसका आंसर हो सकता है, ठीक है ना, क्योंकि ये स्टेटमेंट अलग अलग किताबों में अलग अलग दिया हुआ है, ठीक है ना। तो इस पर एक बार बात देख लीजिएगा कि आज हमें पाकिस्तान और आत्महत्या में से एक चीज चुननी है। पुरुषोत्तम दास टंडन भी इसका आंसर हो सकता है, गोविंद बल्लभ पंत भी इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। तो इसको एक बार आप लोग को चेक कर लेना है, एक बार हमारी तरफ से इसको चेक कर लेना है, ठीक है। चलिए आगे, गांधी जी बंगाल विभाजन के लिए तैयार हो गए थे, दिमाग खराब है, 1915 में तो बेचारे वो वापसी आए थे। आगे, हमारा नारा है नष्ट करो नष्ट करो, मैं विद्रोही हूं, मैंने कांग्रेस से विद्रोह किया है। इन दो कांग्रेस से विद्रोह करके स्वराज पार्टी बनाई थी, इनका आंसर है चितरंजन दास। इन दोनों का आंसर है चितरंजन दास। अगला तीन के आंसर, भगत सिंह और इकबाल का एक ही अर्थ है, ये तो सबको पता है। भगत सिंह और इकबाल दोनों का एक ही अर्थ है, सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। भगत सिंह और इकबाल दोनों का अर्थ एक है, तो आपका आंसर क्या होगा? सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। मैं भारत का भिखारी हूं, सारी हिंदुत्व प्रणाली पश्चिम से बढ़कर है। चौसठ पैंसठ जी के कॉन्सेप्ट क्या चाहिए बेटा, क्या परेशानी तुमको, तुम्हारी शेरवानी में क्या परेशानी, जल्दी बताओ फटाफट। मैं भारत का भिखारी हूं, ट्रिपल एम मतलब मदन मोहन मालवीय। अब पांच छह क्वेश्चन और बचे होंगे, बस पांच छह क्वेश्चन तक रुको फिर छुट्टी। 600 के आसपास लोग हैं ना अभी, कोई बात नहीं, इतना काफी है, ठीक है ना। अगला, सारी हिंदुत्व प्रणाली पश्चिम से बढ़कर है, एनी बेसेंट। सारी हिंदुत्व प्रणाली पश्चिम से बढ़कर है, एनी बेसेंट, ठीक है। चलो खत्म होने वाला है। मैं तो सोच रहा था मंदिर अंदिर सब पढ़ा देंगे, लेकिन इतना ही नहीं हो पा रहा है। अरविंद घोष एक उल्फा नहीं, एक उल्का है। अरविंद घोष एक उल्का थे, उल्का। अरविंद घोष ने सावित्री, लाइफ डिवाइन, वंदे मातरम, इस प्रकार की पत्रिकाएं अपनी रचनाएं भी की हैं, ठीक है ना। तो अरविंद घोष एक उल्का थे, जवाहरलाल नेहरू। अरविंद घोष एक उल्का थे, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। असहयोग आंदोलन एक मूर्खतापूर्ण विद्रोह था, विरोध था। क्रांति का अभिप्राय बंदूक और पिस्तौल नहीं। सड़सठ और अड़सठ, सड़सठ और अड़सठ बताइए बेटा, सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट। क्रांति का अभिप्राय बंदूक और पिस्तौल नहीं है ना। असहयोग आंदोलन एक मूर्खतापूर्ण विरोध है। आपको पता ही है गांधी जी ने कहा था कि जलियांवाला बाग के बाद हम लोग को असहयोग आंदोलन करना है, तो किसने कहा था कि तुम अभी राजनीति में बच्चे हो, तो किसने कहा था? एनी बेसेंट ने कहा था। तो असहयोग आंदोलन एक मूर्खतापूर्ण विरोध है, ये कहा था एनी बेसेंट, है ना।
Annie Besant. Home rule league इन्हीं से संबंधित है 1916 कलकत्ता। और असहयोग आंदोलन को एक मूर्खतापूर्ण विरोध एनी बेसेंट ने कहा था। असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु के साथ ही शुरू हुआ था, आपको पता होना चाहिए। असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार होने वाले पहले नेता मोहम्मद अली थे और पहली महिला नेता चितरंजन दास की पत्नी बासंती देवी थी। असहयोग आंदोलन को चलाने के लिए तिलक स्वराज्य फंड की स्थापना की गई थी, एक करोड़ रुपए उसमें इकट्ठा कर लिए गए थे और अंग्रेजी स्कूलों को छोड़कर हिंदी स्कूल के मीडियम खोले गए थे, आपको ये सब पता है। क्रांति का अभिप्राय बंदूक और पिस्तौल नहीं है, ये किसने कहा था? भगत सिंह ने। दिल में आग लगी होनी चाहिए, ठीक है ना, दिल में आग लगी होनी चाहिए। चलिए उनहत्तर सत्तर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भी, अच्छा ये तो बहुत सारे बच्चों ने हमसे पूछा भी था कि सर इसका आंसर क्या होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भीख मांगने वाली संस्था है, ये किसने कहा है? समझिएगा, भीख मांगने वाली संस्था कहा था आपका अरविंद घोष ने। भीख मांगने वाली संस्था कहा था आपका अरविंद घोष ने। तीन दिन का तमाशा अश्विनी कुमार दत्त ने कहा था, है ना। भीख मांगने वाली संस्था अरविंद घोष ने कहा था। यदि अरविंद घोष ऑप्शन में नहीं आता, जब नहीं आता तब बाल गंगाधर तिलक लगाते हैं। तो पहला ऑप्शन ये है, दूसरा ऑप्शन ये है, ठीक है। जब ये नहीं आएगा तब आपका आंसर ये लगाएंगे। पाकिस्तान का निर्माता जिन्ना या मोहम्मद इकबाल नहीं, लॉर्ड मिंटो था। ये किसने कहा था? बहुत सटीक इंसान, नियम समिति के अध्यक्ष, संचालन समिति के अध्यक्ष, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष, किसने कहा था बेटा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कहा था। क्योंकि लॉर्ड मिंटो सेकंड की बात की जाए तो लॉर्ड मिंटो सेकंड ने ही 31 दिसंबर 1906 में 31 दिसंबर 1906 में All India Muslim League party की स्थापना करवाई थी। आगा खां और सलीमुल्लाह खान ने मिलकर All India Muslim League party की स्थापना की थी, ठीक है। और आज का लास्ट, ये आज के लास्ट है बेटा, ये आज के लास्ट है, ठीक है ना, ये आज के लास्ट है। यदि ईश्वर अस्पृश्यता, अस्पृश्यता का अंत आर्टिकल 17 में आएगा, गांधी जी का योगदान है इसमें। यदि ईश्वर अस्पृश्यता को सहन करने लगे तो मैं ऐसे ईश्वर को भी मान्यता नहीं दूंगा। हर मूल्य पर स्वावलंबन है, हर मूल्य पर स्वावलंबन है। तो याद रखना है आपको, यदि ईश्वर भी अस्पृश्यता को सहन करने लगे तो मैं ऐसे ईश्वर को नहीं मानूंगा, ये कहा था आपका बाल गंगाधर तिलक ने। हर मूल्य पर स्वावलंबन है, हर मूल्य पर स्वावलंबन है, लाला लाजपत राय ने कहा, लाला लाजपत राय ने कहा, ठीक है। तो ये है कंप्लीट आपके, ये है कंप्लीट आपके इतिहास में दो पार्ट हो गए, उपाधियां, उपनाम और।